हरिओम, आप लोगों का Maya graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है Coreldraw में एक यस का 3D लोगो आप कैसे बना सकते हो उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, पहले एक पॉलीगॉन टूल लेता हूँ। ये क्या है, पॉलीगॉन टूल है। इसको क्या है, कंट्रोल को होल्ड करते हुए इसे ड्रैग किया मैंने। अभी देखो ये क्या है, फाइव साइड्स है, इसको क्या है सिक्स साइड्स कर लेता हूँ। अभी इसका जो एंगल है इसको ज़ीरो किया मैंने, तो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी मैं क्या करता हूँ, इधर इसको एक साइज़ भी दे देता हूँ मैं इधर। समझो अभी इसको ये लॉक रेशियो इधर एक्टिव है, इसको विड्थ क्या है फिफ्टी देता हूँ, तो देखो भी ऐसा आ गया। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इधर फ्री हैंड टूल लेता हूँ। फ्री हैंड टूल लेके इस नोड पे आता हूँ। इस नोड से इधर क्लिक करके ऐसे सेंटर में जैसे ही स्नैप होता है तभी क्लिक करना है आपको। इसी तरह इस पॉइंट से भी लेता हूँ। इस तरह क्या है, इसी पॉइंट से भी इस नोड तक लेके लाइन ड्रॉ किया मैंने। अभी देखो एक क्यूब जैसा आपको दिख रहा है। अभी इन सबको सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करके कंट्रोल जी बोलता हूँ तो ये ग्रुप हुआ है। अभी जो स्नैप हो रहा था वो स्नैप क्यों हो रहा है, व्यू के अंदर हमने क्या रखा है, इधर स्नैप टू ऑब्जेक्ट को एक्टिव रखा है। इसको कभी भी आपको एक्टिव रखना है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इस क्यूब को सेलेक्ट रखते हुए इस नोड को होल्ड करता हूँ। होल्ड करके इस तरफ लाता हूँ। लाके जैसे ही इधर स्नैप होता है, माउस राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ दो आप, तो क्या होता है, कॉपी होता है। तो अभी मैं इसको क्या है रिपीट करता हूँ। उसके लिए क्या है कंट्रोल आर प्रेस करता हूँ तो रिपीट हो रहा है। अभी देखो ये क्या है, टोटल फाइव बॉक्सेस है ऐसे। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी मैं क्या करता हूँ, इसको सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करके इस नोड को होल्ड करके इस तरफ लेता हूँ। लेके इधर क्या है, एडजस्ट पे स्नैप होने के बाद माउस राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ना है, तो और एक एक आ गया। अभी अभी इसको देखो कंट्रोल are बोलता हूँ तो देखो अभी ये क्या है, टोटल फोर बॉक्सेस हो गए। अभी अभी इसी तरह क्या है, इस नोड को होल्ड करके इस तरफ लाता हूँ। लाके इधर राइट क्लिक करो आप। राइट क्लिक करके आपको क्या करना है, फिर से कंट्रोल are करना है, ऐसे फोर लेना है। अभी देखो इस नोड को होल्ड करके ऐसे ऊपर लेता हूँ। जैसे ही स्नैप होता है इस नोड पे तभी आपको माउस राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ना है। तो देखो और एक कॉपी बन गया। अभी अभी इसको क्या है, फिर से कंट्रोल are करता हूँ। कंट्रोल are बोलने से देखो रिपीट हो गया। अभी इधर भी क्या है, फोर बॉक्सेस है ऐसे। सो इसी तरह क्या है, इसको अभी मैं राइट साइड में लेता हूँ ऐसे। अभी देखो इस तरफ लिया मैंने, इसको भी राइट क्लिक किया तो और एक कॉपी बन गया। अभी अभी इसको कंट्रोल are करता हूँ तो ऐसे भी क्या है, एक फोर बॉक्सेस आ गए। ये समझ में आ गया आपको। अभी देखो इन सबको सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करके कंट्रोल जी बोलता हूँ तो क्या हुआ है, ग्रुप हुआ है। अभी देखो इस शेप में क्या है, मुझे कुछ कर्व्स क्रिएट करना है। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, पहले इधर फ्री हैंड टूल में आना है आपको। अभी होल्ड करेंगे तो ये हिडन टूल्स ओपन होता है। इधर क्या है, थ्री पॉइंट कर्व टूल है, इसको लेता हूँ मैं। लेके आपको क्या करना है, इस नोड पे आता हूँ। अभी देखो इस नोड से इसे होल्ड करके इस नोड पे आने के बाद क्लिक छोड़ देता हूँ तो ये कर्व बन रहा है ऐसे। सो कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे लेना है आपको। सो देखो भी इतना कर्व करके क्लिक कर लेता हूँ मैं।
तो देखो भी ऐसे कर्व आ गया। अभी इसी तरह क्या है, इस पॉइंट पे आता हूँ, इस पॉइंट से होल्ड करके ड्रैग करना है आपको। ड्रैग करके इस पॉइंट पे आने के बाद क्लिक को छोड़ देता हूँ। अभी फिर से आपको क्या है, कंट्रोल को होल्ड करना है, तो कर्व बनता है ऐसे। सो ऐसे लेता हूँ मैं। सो देखो भी इतना लेने के बाद अभी देखो आपको ये एक चीज़ ध्यान रखना है, इस लाइन से ये बाहर नहीं आना चाहिए। सो ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इसी तरह क्या है, इस पॉइंट पे आता हूँ मैं, इस पॉइंट पे आपको क्या है इधर नोड करके जैसे आता है होल्ड करके ड्रैग करना है। अभी इस नोड पे आने के बाद क्लिक को छोड़ देता हूँ। अभी आप क्या करो, कंट्रोल को होल्ड करके ऐसे लेता हूँ। सो देखो भी ऐसे एक कर्व बन गया। अभी अभी इसी तरह इधर भी मुझे कर्व बनाना है, तो उसके लिए इस पॉइंट पे आता हूँ, इस पॉइंट पे आके इस नोड तक आता हूँ। अभी क्लिक छोड़ देता हूँ मैं। सो कंट्रोल को होल्ड करते हुए आपको आर्क बनाना है। सो देखो भी बहुत ज़्यादा ऐसे बाहर तक नहीं लेना है। सो ऐसे लेता हूँ मैं। सो इतना लेके इधर क्लिक कर लेता हूँ। सो अभी देखो ये कर्व क्या है ऐसे आ गया। सो इसी तरह क्या है, इस लाइन से यहाँ तक मुझे लेना है। सो अभी यहाँ नोड पे आने के बाद ही आपको होल्ड करके ड्रैग करना है इस नोड तक। अभी इधर क्लिक छोड़ देता हूँ, कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे ऊपर लेता हूँ मैं। सो देखो अभी इतना लेने के बाद इधर क्लिक कर लिया मैंने। सो देखो ये एक शेप आ गया अभी इधर। सो अभी मैं क्या करता हूँ, इसको क्या है एक बार आप डीसेलेक्ट करो, डीसेलेक्ट करके फिर से थ्री पॉइंट कर्व लेता हूँ। लेके आपको क्या करना है, इस नोड पे आना है आपको। अभी इस नोड पे आता हूँ, यहाँ से होल्ड करके इस नोड तक आता हूँ। आने के बाद क्लिक को छोड़ दिया मैंने। अभी कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे आर्क बना लेता हूँ। सो देखो अभी ऐसे एक आर्क बन गया अभी। सो ऐसे एक फ्लो आ गया। अभी इसी तरह क्या है, इस पॉइंट पे आना है आपको। इस पॉइंट पे क्या है, ऐसे होल्ड करके ड्रैग करके इस पॉइंट तक आता हूँ। आने के बाद क्लिक को छोड़ दिया मैंने। अभी कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे लेना आपको। सो ऐसे इधर क्लिक किया मैंने तो ये एक आर्क बन गया अभी। ये आपको समझ में आ रहा है। अभी देखो ये टोटल आर्क क्या है, सिलेक्टेड है। अभी मैं क्या करता हूँ, पिक टूल लेता हूँ, लेके इस नोड पे आता हूँ, इसको होल्ड करके ड्रैग करो आप, ड्रैग करके जैसे इधर स्नैप होता है माउस राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ना है। तो देखो अभी और के कैसे लाइन एक कॉपी बन गया अभी। अभी इसी तरह क्या है, इधर भी मुझे एक आर्क क्रिएट करना है, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, फिर से इधर थ्री पॉइंट कर्व में आता हूँ। थ्री पॉइंट कर्व लेने के बाद अभी देखो इस लाइन पे आता हूँ तो इधर देखो एज करके आपको दिखा रहा है, इधर नोड पे आना आपको, होल्ड करके इसे ड्रैग करता हूँ, फिर से इस नोड पे आता हूँ इधर। सो देखो भी इधर भी आपको नोड करके दिखा रहा है, तभी आपको क्लिक छोड़ना है। अभी कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे इधर भी क्या है ऐसे कर्व कर लेता हूँ मैं। सो इतना लेने के बाद इधर क्लिक किया मैंने तो ऐसे एक कर्व बन गया। अभी इसी तरह क्या है, इस नोड पे आता हूँ अभी मैं, इस नोड पे आके यहाँ से होल्ड करके ड्रैग करो आप, जैसे इधर नोड करके आता है तभी आपको क्लिक छोड़ना है।
सो कंट्रोल को होल्ड करता हूँ। सो देखो अभी ऐसा कर्व बन रहा है। अभी इधर क्लिक करता हूँ मैं। अभी इसी लाइन को क्या है नीचे भी रिपीट करना है मुझे, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ पिक टूल लेता हूँ, लेके इस नोड को होल्ड करके ड्रैग करना है। जैसे ही इधर आता है, ये देखो इधर क्या है नोड करके दिखा रहा है, तभी आपको माउस राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ना है। तो और एक, एक कॉपी बन गया अभी। अभी देखो ये क्या है टोटल जो भी कर्व्स हमको करना था वो सब कंप्लीट हो गया अभी। अभी मैं क्या करता हूँ इन सबको सेलेक्ट करता हूँ, सबको सेलेक्ट करके कंट्रोल जी प्रेस करता हूँ तो देखो अभी ये ग्रुप हुआ है। अभी देखो इसमें क्या है कुछ कलर्स को मुझे फिल करना है, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ इधर इंटरेक्टिव फिल टूल के अंदर आता हूँ। इसमें क्या है स्मार्ट फिल है, स्मार्ट फिल टूल लेता हूँ। अभी मैं क्या करता हूँ इस पोर्शन को इधर क्लिक करता हूँ तो देखो अभी ये कलर फिल हो रहा है। अभी इन सब पोर्शन पे आपको क्लिक करना है, लेकिन कौन सा भी इसमें भी क्या है दो बार क्लिक नहीं करना है, एक ही बार आपको क्लिक करना है पोर्शन में। सो अभी देखो यहाँ पे क्लिक करता हूँ, थोड़ा जूम करके वर्क कर लेना आप। सो देखो अभी इतना पोर्शन हो गया अभी। सो इतना कंप्लीट होने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ इस पोर्शन में आता हूँ। सो देखो अभी ऐसे क्लिक कर रहा हूँ मैं। सो ऐसे क्लिक करना है। देखो अभी ये क्या है ऐसे ये टोटल क्या है ऐसे फिल हो गया अभी। अभी इन सबको सेलेक्ट करता हूँ मैं। अभी देखो पिक टूल लेके ऐसे बाहर से ऐसे ड्रैग करता हूँ, यहाँ तक लेता हूँ मैं। अभी देखो इस सब्जेक्ट को बाहर रखते हुए इन सबको सेलेक्ट किया मैंने। अभी इसको ड्रैग करके आपको दिखाता हूँ। देखो अभी ये सब मूवमेंट हो रहा है। सो अभी मैं क्या करता हूँ इसको क्रिएट बाउंड्री प्रेस करता हूँ। अभी देखो ये क्या है एक टोटल ऐसे क्या है एक आउटलाइन हो गया अभी। अभी और एक एक पोर्शन है इसको भी मुझे फिल करना है, तो अभी मैं इसे ड्रैग करके इसको पहले डिलीट कर लेता हूँ। डिलीट करके अभी क्या है इस साइड का जो पोर्शन है इसमें आता हूँ, फिर से स्मार्ट फिल लेके इधर क्लिक करो आप। सो देखो अभी ऐसे क्लिक करना है आपको। सो थोड़ा जूम करके करना आप। सो इतना फिल हो गया अभी, ये देखो अभी इतना पोर्शन हो गया। अभी इस साइड का पोर्शन लेता हूँ मैं। सो ऐसे क्लिक करो आप। सो देखो अभी इतना हो गया। अभी इन सबको सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करके क्या है फिर से इधर क्रिएट बाउंड्री प्रेस करता हूँ तो देखो अभी ऐसे एक आउटलाइन आ गया अभी। अभी मैं क्या करता हूँ इस नोड को होल्ड करता हूँ, इस नोड को होल्ड करके इस नोड पे लाता हूँ। तो देखो अभी जैसे ही स्नैप होता है तभी क्लिक छोड़ दिया मैंने। अभी देखो इधर एक पोर्शन है, इस पोर्शन को लेना है आपको, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ फिर से इधर स्मार्ट फिल क्लिक करो। क्लिक करके इसको नोड ऐसे होल्ड करके ड्रैग करता हूँ, इस नोड पे लाके क्लिक छोड़ देता हूँ। अभी इसको क्या है ब्लैक शेड दे देता हूँ मैं। सो, अभी देखो मुझे क्या करना है, अभी देखो इस कर्व को मुझे ठीक करना है पहले। अभी देखो इधर भी क्या है एक कर्व जैसा ऐसा है, इसको स्ट्रेट में लेना है, तो उसके लिए भी मैं क्या करता हूँ इधर फ्री हैंड टूल लेता हूँ, लेके यहाँ पे क्लिक करके ऐसे कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे लेता हूँ।
सो देखो भी इस एंगल से लाइन ड्रॉ किया मैंने। अभी इस लाइन को क्या है इस तरफ लेके आता हूँ। स्नैप होने के बाद क्या है क्लिक को छोड़ दिया मैंने। आप चाहे तो और थोड़ा ऐसे ऊपर ले सकते हैं लाइन को। सो देखो भी ऐसे लिया मैंने। अभी इसी तरह क्या है इधर भी एक लाइन लेता हूँ, क्लिक करके ऐसे ड्रैग करो वापस, स्ट्रेट लाइन लेना है ऐसे। सो अभी इसको सेलेक्ट करता हूँ, शिफ्ट के साथ इसको भी सेलेक्ट करके आर प्रेस करो आप, ये राइट अलाइनमेंट हो गया। अभी अभी इसको क्या है मुझे स्मार्ट फिल करना है, तो उसके लिए इधर स्मार्ट फिल टूल लेता हूँ, लेके इधर क्लिक करो आप। सो देखो भी ऐसे फिल हो गया। अभी देखो ये सिलेक्टेड है, शिफ्ट के साथ इस पोर्शन को सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करके वेल्ड कर लेता हूँ मैं, तो ये सिंगल ऑब्जेक्ट बन गया। अभी इस लाइन को डिलीट कर देता हूँ। इसी तरह क्या है इस पोर्शन को लेता हूँ, शिफ्ट को होल्ड करते हुए इसको क्लिक करना है आपको, क्लिक करके वेल्ड करना है, तो इसके साथ ही वेल्ड हो गया। अभी इन लाइन को डिलीट करता हूँ, तो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी इसको क्या है एक शेड देता हूँ मैं, समझो भी इसको एक रेड शेड दिया मैंने। अभी इसको क्या है थोड़ा डार्क देता हूँ, यानी रेड में थोड़ी देर तक होल्ड करो आप। होल्ड करने से देखो ये मरून कलर बन गया अभी। सो ये समझ में आ रहा है आपको। अभी इसको और थोड़ा थ्री डी लुक देने के लिए इसको क्या है इस पोर्शन पे राइट क्लिक करो, राइट क्लिक करके ब्रेक करो आप। ब्रेक करने से देखो ये दोनों अलग अलग हुआ है। इसी तरह क्या है इसको भी राइट क्लिक करके ब्रेक कर लेता हूँ, तो ये भी सेपरेट हो गया अभी। अभी इसको सेलेक्ट रखते हुए अभी मैं क्या करता हूँ इधर इंटरेक्टिव फिल टूल में आता हूँ, आके ऐसे क्लिक करके ऐसे ड्रैग करो आप। सो ऐसा आ गया। सो अभी इस पॉइंट को क्या है ब्लैक शेड देता हूँ मैं। सो इसको और थोड़ा ऐसे नीचे ले लो आप, और इसका जो एंगल है इसको इस एंगल पे लेता हूँ मैं। सो देखो भी ये लाइटिंग जैसा आपको दिख रहा है, यानी शेडो जैसा लग रहा है आपको। अभी इसी तरह क्या है इस पोर्शन में आता हूँ, इसको भी क्या है इंटरेक्टिव फिल टूल लेके इधर क्या है अभी इसको क्या है कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे स्ट्रेट में लेता हूँ ऐसे। सो अभी इस पॉइंट को क्या है ब्लैक कर लेता हूँ, देखो भी ऐसा आ गया। अभी इसको क्या है और थोड़ा ऐसे डिस्टेंस लेता हूँ। सो देखो भी ये शेडो जैसा आपको लग रहा है। सो अभी समझो इस पोर्शन में भी आपको शेडो क्रिएट करना है तो आपको क्या करना है एक अलग ऑब्जेक्ट बना लेना है। तो अभी मैं इसको क्लिक करके ऐसे एक लाइन इधर ड्रॉ कर लेता हूँ। ड्रॉ करके स्मार्ट फिल लेके इधर क्लिक करो आप, फिल हो गया। अभी इस लाइन को क्या है डिलीट करता हूँ और इस पोर्शन को क्या है एक ब्लैक शेड देता हूँ। अभी आपको क्या करना है ट्रांसपेरेंसी टूल लेके ऐसे क्लिक करके ऐसे ड्रैग करता हूँ मैं, कंट्रोल को होल्ड करते हुए ड्रैग किया है मैंने। अभी इसको थोड़ा ऐसे डिस्टेंस लेता हूँ, तो देखो भी ऐसे एक ब्लैक शेडो आ गया अभी इधर। सो ये समझ में आ रहा है आपको। अभी इन सबको सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करके कंट्रोल जी बोलता हूँ तो एक ग्रुप हुआ है। अभी इसका आउटलाइन भी आप क्या है इधर क्रॉस मार्क पे राइट क्लिक करके सेट आउटलाइन कलर बोल सकते हैं। अभी देखो इसका आउटलाइन रिमूव किया मैंने। अगर आप चाहे तो इसको क्या है का वाइट आउटलाइन भी आप रख सकते हैं। सो अभी इधर क्या है एक वाइट लाइन देता हूँ मैं। सो वाइट लाइन दिया मैंने। अभी इस लाइन का थिकनेस क्या है थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ मैं, समझो भी इसको फोर पॉइंट किया मैंने। इस तरह भी आप यूज़ कर सकते हैं। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।